नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तु पस्तित हूँ दोस्तों आप सभी की सिवा में कुछ एक महत्वपून जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है पिपली के ये 13 राम बाननुस्खे कर देंगे आपको हैरान दोस्तों जहां पिपली या छोटी पिपल अनेक और शध्य गुनों से संपन्न होने के कारण आयुर्वेद की एक प्रमुख दवा है दोस्तों आम जन्मानस इसे गर्म मसाले की समगरी के रूप में भी जानते हैं पिपली काली होती है तथा पंसारी के यहां आसानी से मिलती है दोस्तों पिपला पाइपर लोंगम का सूखा फल है जो एक चड़ने वाले गाठदार तनाओं एवं चीरस्थाई काष्ट सद्रिश जड़ों से युकत है इसके पत्ते 5 से 9 सेंटीमीटर लंबे 3 से 5 सेंटीमीटर चोड़े अंडाकार तल में विश्त्रित वृताकार पिंडक वाले हैं इस्त्री जातिय स्पाइक बेलनाकार उन्जाती स्पाइक बड़े और पतले होते हैं इसके दोस्तों इस्त्री जातिय स्पाइक 1.3 से 2.3 सेंटीमीटर लंबे 4.5 मिलीमीटर व्यास के होते हैं फल अंडाब पिताव नारंगी छोटा गुठलीदार फल एवं मांसल स्पाइक में डुबा हुआ होता है पिपली की कुमल तनों वाली लताएं 1 से 2 मिटर तक जमीन पर फैलती हैं इसके गहरे रंग के चिकने पत्ते 2 से 3 इंच लंबे एवं 1 से 3 इंच चोड़े हिरदय के आकार के होते हैं इसके पुष्प दंड एक से 3 इंच एवं फल एक इंच से थोड़े कम अधिक लंबे शहतूत के आकार के होते हैं दोस्तों कच्चे फलों का रंग हलका पीला पन लिये एवं पकने पर गहरा हरा रंग फिर काले हो जाते हैं इसके फलों को ही छोटी पिपली या पिपल कहा जाता है वैदेही कृष्णा मागधी चपला आधी पवित्र नामों से अलंकृत सूगंधित पिपली भारत वर्ष के उष्ण प्रदेशों में उत्पन्न होती है वैसे इसकी चार प्रजातियों का वर्डन आता है दोस्तों परन्तु व्यवहार में छोटी और बड़ी दो प्रकार की पिपली ही आती है बड़ी पिपली सिंगापूर से आयात की जाती है परंतु छोटी पिपली भारत वर्ष में प्रचूर मात्रा में उत्पन्न होती है तीन पिपली पीशकर जहां दोस्तों शहद में मिला कर चाटने से स्वास खासी के साथ जोर मलेरिया ठीक होता है फ्लू में दो पिपली या चोथाई चमच सोंट दूध में उबाल कर पिलाएं लाव होगा दोस्तों पिपली के एक से दो ग्राम चून में सिंधा नमक, हल्दी और सरसों का तील मिलाकर दांत पर लगाने से दांत का दर्द ठीक हो जाता है पिपली मूल, काली मिर्ज और सोंट के संभाग के चून को 2-2 ग्राम के मात्रा में लेकर शहद के साथ चाटने से जुकाम में लाव होता है पिपली वरिक्ष के पत्ते दस्तों को बंद करते हैं जिहां दोस्तों अगर आपको दस्त लग रहा है पिपली मतलब हमारा यहां है दोस्तों पिपल, कई जगा पिपल बोला जाता है इसे इसके पत्ते चबाएं या पानी में उबाल कर इसका उबला हुआ पानी पिएं आपको लाव होगा दोस्तों पिपली को पानी में पिसकर माथे पर लेप करने से सिर का दर्द ठीक हो जाता है पिपली और वच चुन को बराबर मात्रा में लेकर तीन ग्राम के मात्रा में नियमित रूप से दो बार दूद या गर्म पानी के साथ सेवन करने से आधह सीशी का दर्द ठीक हो जाता है जहां दोस्तों आधे सर का दर्द ठीक हो जाता है पीपली या छोटी पीपली अनेक और शद्य गुनों से संपन्न होने के कारण आयरुवेद की एक प्रमुख दवा है आम जन्मानस इसे गर्म मसाले की समगरी के रूप में भी जानती है दोस्तों इसका मसाली के रूप में और अचार एवं परिरक्षकों में भी प्रियोग होता है दोस्तों इसके फल एवं जने श्वसन रोगों के लिए दवा के रूप में और पेशी दर्द सूजन के लिए प्रती प्रकोपक एवं पीडाहारी रूप में प्रियोगत होते हैं इसके वातहर, हीमित टैनिक एवं क्रीमी रोधी गुमें शहद मिला हैं दोस्तों प्रातह सेवन करने से कोलेस्टरोल की मातरा नियमित होती है दोस्तों तथा हरिदय रोगों में लाव होता है वात जनित समस्य आएं 6-5 पुरानी पीपली के पोधे की जड़ सुखा कर कूट कर चून बना ले इस चून की 1-3 ग्राम की मातरा गर्म पानी या गर्म दूद के साथ पिला देने से शरीर के किसी भी भाग का दर्द 1-2 घंटे में दूर हो जाता है दोस्तों ब्रिधा आवस्था में शरीर के दर्दों में यह अधिक लाव दायक होता है योन शक्ति और काम शक्ति बढ़ाने के उपाए जी हां दोस्तों योन संबंद बनाने के लिए जितना ध्यान-मांसिक तैयारी और काम में तेजना को देना चाहिए उतना ही ध्यान अपनी योन शक्ति पर भी देना आवश्यक है योन शक्ति के अभाव में एक बहतरीन रोमैंटिक महाल में भी आप अच्छे से अपने आपको अपलाई नहीं कर पाएंगे या अपने पार्टनर को संतुष्ट नहीं कर पाएंगे दोस्तों जिन व्यक्तियों में योन शक्ति का भाव होता है वो सिक्स के दोरान थोड़ी ही देर में खुद को कमजोर महसूस करने लगते हैं उनके लिए भी ये पिपली बहुत ही बहुत ही लावकारी सावित होता है दोस्तों अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछे कैसी ही महतोपून जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों